ओम, शान्ति, आपका प्रश्ण है, परमात्मा ने हमें एडॉप्ट किया है, फिर हम आत्माओं को किसने बनाया? आत्माओं कहां से आई? कोई तो क्रियेटर होगा, कोई तो बनाने वाला होगा, बिल्कुल जरूर होगा? तो हम देखते हैं कि टुथ क्या है, सच क्या है, सच को जानने के लिए सबसे पहले सच की परिभाशा को जानना ज़रूरी है, और सच की परिभाशा है, जो था, है, और रहेगा, जो अनादी है और अनन्त है, जो शाश्वत है या स्रातन है, जिसका आरम और अन्त नहों, उसे कहते हैं सच्थे, तो हमें सच्थे की परिभाशा हमारी बुद्धी में रहे, तो हम समझ सकते हैं कि सच क्या है, सच का अरम नहीं, सच का अन्त नहीं, ये बात बहुत अच्छी तरह याद रखने हैं, अब सच हम तब ही समझ सकते हैं, जब हमें जूट का भी पता हो, असत्य क्या है, जिसका आरम और अन्त है, वो असत्य है, अब हमें परिचानने के लिए सच कहें, तो हम किसको कहें, सबसे पहला सत्य है समे, जिसका आरम नहीं, जिसका अन्त नहीं, जो अनादी है और जो अनंत है, इसके बाद आता है, समे सत्य है, तो समे का जूट क्या है, सबसे पहली बात हमें सत्य समझ में आया अब सत्य के जूट को ध्यान से समझना है समे सत्य है परंतु समे की एक एकाई चाहे वो एक सेकिंड हो वो अरंब भी होता है और अंत भी होता है जिसका अरंब और अंत है वो जूट है तो समय की एक इकाई का अरंब और अंत है वो जूट है इसी परकार एक मिनट, एक गंटा, दिन, सब्ता, मैना, साल, युग, कल्प उनका अरंब भी है और उनका अंत भी है तो वो सब के सब क्या है जूट है फिर समय सत्य है क्योंकि समय एक चक्र में चलता रहता है एक सेकिंड कतम हुआ, दूसरा सेकिंड शुरू एक मिनट कतम हुआ, दूसरा मिनट शुरू एक गंटा कतम हुआ, दूसरा गंटा शुरू दिन कतम हुआ, दूसरा दिन शुरू सब्ता खतम हुआ, सब्ता शुरू, मैना शुरू, योग शुरू, काल्प खतम हुआ तो काल्प शुरू ये चाकर चलता ही रहता है, अनादी काल से चलता आ रहा है और अनन्त काल तक चलता रहेगा तो हमें समझ में आता है, समे सत्य है, परंतु समे की एक इकाई, चाहे वो कितनी छोटी हो, चाहे वो कितनी बड़ी हो, उसका आरंब भी है, उसका अन्त भी दूसरा सत्य है मारे पास नेचर, अध्यात्मिर्ष्टी से संसार पांच तत्वों से बना है, विज्यानकी द्रिश्टी से तीन तत्वों से बना है चाहे वो तल्ल हैं, चाहे थोस हैं, चाहे गैसिस है, भूमि, गगन, वायू, अगनिर अरा काई ये तीनों सत्य है क्योंकि किसी भी element को हम create नहीं कर सकते किसी भी element को हम destroy नहीं कर सकते देवर देविल भी ठीक इसे प्रकार पांच तत्वों में से किसी भी तत्व को हम create नहीं कर सकते किसी भी तत्व को हम nest नहीं कर सकते देवर देविल भी अब हमें इस नेचर के असत्य को भी समझना है क्योंकि परतिक तत्व अपने आप में सत्य है पर तु एक से अधिक तत्व मिलकर जो एक नया तत्व बनता है वो असत्य है जैसे विज्ञान कहता है कि पीतल जो है वो जूट है तामबा जो है वो सत्य है जो कि तामबा, तिन, लेड इन तीनों को मिलाने से पीतल बना हैं ये तीनों चीज़े पीतल के अंदर अवेलिबल हैं परन्तु यदि उसमें से किसी भी एक एलिमेंट को निकाल दें तो पीतल नहीं रहेगा ठीक इसी परकार ये पांस तत्यों से बना हुआ शरीर सत्य है भूमी, डल, अग्नी, वायू ये पांचो तत्यों से बना हुआ ये शरीर जो है उसत्य है तीसरा सत्य है आत्मा आत्मा को आस्तक किसी ने बनाया नहीं आत्मा कभी मरती नहीं परम आत्मा वो एक देव आत्मा है 33 दर्म आत्मा है अनेक महान आत्मा है अनेक पाप आत्मा है अनेक नीच आत्मा है अनेक और हमें समझ में आता है कि परम आत्मा भी एक आत्मा है किसी भी आत्मा को create नहीं किया जा सकता क्यों? क्योंकि सत्य तब ही है जब उसका कोई creator ना हो आत्मा सत्य है तो आत्मा का creator कोई नहीं ये तीन सत्य है, प्रकृति सत्य है, आत्मा सत्य है, समय सत्य है ये तीनों हमेशा थे हैं और रहेंगे इन तीनों में से किसी एक ने किसी दूसरे को नहीं बनाया तब ही ये सकते हैं क्योंकि कोई रिक्रियेटर नहीं हो सकता इस लाइन को बहुत अची तरह से हमें समझना है जो सत्य है सत्य की परिभाशा ही महत्वपूर्ण है कि वो हमेशा थी है और रहेगी उसे किसी ने क्रियेट नहीं किया यदि कोई उसको क्रियेट करे तो वो असत्य हो जाएगा और विस्तार से चनना हो तो प्रजा पिता ब्रह्मा को मारे इश्वरिये विश्व विद्या लेके किसी भी सेवा केंद्र को पर्क करें और यदि प्रमात्मा के बारे में आत्मा के बारे में स्रिष्टी चक्र के बारे में कर्मों की गति के बारे में आपके मन में कोई प्रशन उठता हो तो उसके लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सादो हजार वीडियो का एक सेट जिसके हम साथ भागों में बाट कर डाला गया है आप उन्हें देख सकते हैं आपके सभी प्रशनों के उत्तर वहां मिलेंगे से कुरे लो शान